बाल कल्यान समिती और जिला संरक्षण एकाई के अधिकारियों के साथ पुलिस के सिंक्त प्रयास से दो बिछडे मासूम भाई भेनों को शनिवार को उनके पिता के सुपुर्द कर दिया गया दोनों उपेक्षित भाईबेन शिवा और माला जिनकी आयू पांच और साथ वर्ष है नौ अक्टूबर को कोटा रेलवे स्टीशन पर टेन में बैट गए और नीन में अजमेर पहुँच गए जियर्पी थाना अजमेर ने दोनों को चाइल लाइन के माध्यम से बाल कल्यान समीती के समक्ष पेश कर बाल ग्रे विजवा दिया बाल कल्यान समिती अद्धक्ष जेबी मातुर और उपने देशक जेपी चमवरिया ने बालकों के अजमेर होने की सूचना प्रेशित की तो दोनों बालकों की गुमशुदगी भीमगंज मंडी कोटा में दर्च पाई गई जहां से शनिवार को आये पिता भेम सिंग और कोटा के पुलिस दल को प्रात्मा पत्र सुईकार करते हुए सुपूर्ट कर दिया गया फिर चाहिललागा और जीरपी ने मेरे पास बच्चों को पेशकिया इन्हें फिर हमने उचसीत आशुरे दिया बालेका को लालकों को आपक सुप दिया है। यह बीम ने रिपोर्ट दर्ज कराई ओस मेरे बच्चे नोतारिक से गाईब हैं कोटा से इस पर हमने मुगतमा दर्ज किया 363 का अपन का बच्चों का और उसकी तलाश भी करवा रहे तेसे भी जगा मेसेज दिया बाल गरन कल्यान समीटी से हमें सूसना मिली कि बच्चे दो अजमेर में मिले हैं तो आज में यहां आकर बाल गरन समीट अधिक से रिपोर्ट होगे यह लिकल गए रात में उठके चले गए इस फिर घाडी में बेट गए होएंगे तो सोते सोते यहां पर इसके हो गए कर आज से दस दिन हो गए हैं डूंडते रूंड़ पंदरा तारीख भाए हैं डूंड़ा है सारे डूंड़े पूरे अब बहुत खूशी हुई मे उर्ण 2